पुलिस पर अक्सर अपनी कारे प्रणाली को लेकर आरोप लगते हैं लेकिन इस मरतबा पुलिस विभात में जो पहल शुरू की है उससे विभात की छबी में ख़़ने लगी है दर असल कवर्णा पुलिस एमिशन 500 नाम से एक पहल शुरू की है जिसमें सले भर के चाइनित युवाओं को फ्री कोचिंग और फिसिकल ट्रेनिंग दी जा रही है ताकि ये युवा सो अप्शवन की नौकरी में चाइनित होने योग के बन सके विभात की इस मदद से अब तक करीब 200 युवाओं को नौकरी भी मिल सकी है जैसे एक समाने धर में बाप अपने बेटे के लिए करता है तो वो स्विधा सारी स्विधा यहां दिया जा रहा है रहने की वैस्था, खाने की वैस्था, हास्टल की स्विधा है, पढ़ाई के लिए पीचरों की वैस्था है यदि हम यह कोचिंग बिलाजपू जाके करते या राइपू जाके करते तो कम से कम 35,000 तो मिनिममम लगता है, तो यहां गरीग बच्चों के लिए बहुत अच्छे स्विधा दी जारी है, आजलनी कफिरधाम के स्विधार जारी है, हमारा प्रयास रहेगा कि 500 लोगों को सास की सेवर में लगाई है, विश्यस करके Uniform Force में, इसके लिए हम लोग लग मेटिकल के लेबल पर है, उन सब के लगता है, इस सेलेक्शन हो जाएगा. एक ट्रेनिंग दिया जा रहा है, इसमें सभी फोर्स में जाने के लिए एक ट्रेनिंग एक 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 एडमी, फोर्स एकडमी के शुरुवात किया है, इसमें 200 बच्चे पहले से ही नौकरी लगा चुके हैं, लेकि अब जो है, यह काफी वर्दान साभी हो रहा है, क्योंकि य कवर्धा एसपी जो है, यहां के आउट डूर और इंडोर, दोनों में जो है, यह निशूर के टिख्चा दे रहा है, इसमें लिए जिए लिए अभीनाव पाहल के तहाँ तहाँ दोसो बच्चे आरेजी नौकरी में लग चुके हैं, इसे पोर्स एकडमी के तहाँ तब 500 प का सराहना भी होनी चाहिए, बहुत शुक्रिया प्रदीप तमाम जानकारी के लिए